हेलो फ्रेंड्स, आज हम Reliance industry infrastructure limited company के क्वार्टर वन ट्वेंटी टू का रिजल्ट डिस्कस करेंगे। देखिए, यह कंपनी के current quarter that is quarter one twenty two के रिजल्ट है। यह पिछले quarter that is quarter four twenty one के रिजल्ट है। यह पिछले साल same quarter that is quarter one twenty one के रिजल्ट है। हम इस क्वार्टर के रिजल्ट को quarter on quarter and year on year basis पे कंपेयर करेंगे कि इस क्वार्टर के रिजल्ट कितने अच्छे हैं, कितने बुरे हैं। और जहां पर जो भी वैल्यू दे रखी है वो दे रखी है रुपीज इन लाख। तो चलिए सबसे पहले कंपनी की इनकम देखते हैं। इस क्वार्टर की जो टोटल इनकम है कंपनी की वो है एक हज़ार नौ सौ सतहत्तर लाख रुपए पिछले क्वार्टर की थी, एक हज़ार आठ सौ अठासी लाख रुपए पिछले साल सेम क्वार्टर की थी, एक हज़ार छह सौ पचानवे लाख रुपए। तो यदि हम क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखें कंपनी की इनकम अराउंड 90 लाख रुपए इंक्रीज हो गई है। And year on year basis पे देखें तो कंपनी की इनकम अराउंड 280 लाख रुपए इंक्रीज हो गई है। तो इनकम वाइज तो कंपनी का क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी अच्छे हैं and year on year basis पे भी अच्छे हैं। अभी देख लेते हैं खर्चे। इस क्वार्टर के जो टोटल खर्चे हैं वो है एक हज़ार सात सौ तैंतीस लाख रुपए पिछले क्वार्टर के थे, एक हज़ार छह सौ बहत्तर लाख रुपए पिछले साल सेम क्वार्टर के थे, एक हज़ार पाँच सौ तेरह लाख रुपए। And profit before share of profit and associate and tax वो है इस क्वार्टर का दो सौ चौतालीस लाख रुपए, पिछले क्वार्टर का था दो सौ सोलह लाख रुपए, पिछले साल सेम क्वार्टर का था एक सौ इक्यासी लाख रुपए। And profit for the period that profit after tax है जो कंपनी का इस क्वार्टर का वो है दो सौ चालीस लाख रुपए, पिछले क्वार्टर का था तीन सौ लाख रुपए, पिछले साल सेम क्वार्टर का था दो सौ पांच लाख रुपए। फ्रेंड, यदि हम क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखें कंपनी का profit, net profit around 20% decrease हो गया है एंड ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखें तो कंपनी का प्रॉफिट अराउंड 18% इंक्रीज हुआ है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर डिक्रीज क्यों हुआ है जबकि इनकम ज़्यादा थी, प्रॉफिट बिफोर टैक्स भी ज़्यादा था। यह है टैक्स की वजह से, टैक्स की एडजस्टमेंट की वजह से इस क्वार्टर का जो नेट प्रॉफिट है वो कम आया है। देखिए, करंट टैक्स लगा इनको 103 करोड़ का, थर्तीस सॉरी एक सौ तीन लाख रुपए का, और डेफर टैक्स आया वापस अठतीस लाख रुपए का, जबकि पिछले क्वार्टर में छियासठ लाख सिक्सटी सिक्स लाख का इनको करंट टैक्स लगा और डेफर टैक्स वापस आ गया था नब्बे लाख। टैक्स कम लगा वापस ज्यादा आ गया, दैट इज दो सौ सतहत्तर प्लस चौबीस लाख वापस ही आ गया, जिसकी वजह से इनका इतना ज्यादा प्रॉफिट हो गया। अदरवाइज यदि हम बिफोर टैक्स देखें तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी रिजल्ट कंपनी के काफी अच्छे हैं, ईयर ऑन ईयर बेसिस पे तो है ही अच्छे। अभी देख लेते हैं अर्निंग पर शेयर। तो देखिए, जो कंपनी का इस क्वार्टर का बेसिक अर्निंग पर शेयर है वो है एक रुपये उनसठ पैसे, पिछले क्वार्टर का था एक रुपये निन्यानवे पैसे, पिछले साल सेम क्वार्टर का था एक रुपये छत्तीस पैसे। तो यदि हम क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखें कंपनी का earning per share around zero point four rupees per share decrease हो गया है। And year on year basis पे देखें तो कंपनी का earning per share around Zero point two five rupees per share increase हुआ है। तो ईयर ईयर बेसिस पे तो साफ पता लग रहा है कंपनी के रेट अच्छे हैं, क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी अच्छे हैं। जो है डिक्रीज क्यों दिख रहा है? टैक्स की एडजस्टमेंट की वजह से। टैक्स की एडजस्टमेंट निकाल दें तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी कंपनी के रिजल्ट अच्छे हैं। अभी देख लेते हैं फ्रेंड कंपनी के फंडामेंटल कैसे है, कंपनी की सेल का डाटा कैसा है, प्रॉफिट कैसा है, कि कंपनी का प्रॉफिट बढ़ रहा है या नहीं बढ़ रहा है। तो उसके बेस पे हम डिसाइड करते हैं कि हमें इसमें लॉन्ग टर्म के लिए निवेश करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। इसके लिए हम स्क्रीनर डॉट इन साइट पे चलते हैं। देखिए फ्रेंड, हम स्क्रीनर डॉट इन साइट पे आ गए हैं और जहां पर profit and loss data company का मार्च 2009 से अवेलेबल है। देखिए 2009 में कंपनी की सेल थी 70 करोड़, 15 में 90 करोड़, में भी 14, 10 से लेकर 14 तक मिस है। 16 में थी 101 करोड़, 17 में 93 करोड़, 18 में 88 करोड़, 19 में 84 करोड़, 20 में 79 करोड़, 21 में 54 करोड़। तो फ्रेंड यदि हम सेल का डाटा देखें 2009 से लेके अभी तक कुछ खास सेल बढ़ी नहीं रही, अभी तो 21 में तो कम हो गई है। हम उस कंपनी में निवेश करते हैं फ्रेंड जिस कंपनी में सेल बढ़े, प्रॉफिट बढ़े, तभी तो उसके शेयर का प्राइस अप जाएगा। सेल तो इसकी कुछ खास बढ़ी नहीं रही। अभी चलिए प्रॉफिट भी देख लेते हैं, या अर्निंग पर शेयर डायरेक्टली देख लेते हैं कि कंपनी का एक शेयर पहले कितना कमा रहा था और अभी कितना कमा रहा है। तो देखिए 2009 में कंपनी का एक शेयर कमा रहा था उनतीस रुपये सत्तर पैसे, पंद्रह में पंद्रह रुपये इक्कीस पैसे, सोलह में दस रुपये पचानवे पैसे, सत्रह में ग्यारह रुपये सताईस पैसे, अठारह में सात रुपये बीस पैसे, उन्नीस में छह रुपये सतारह पैसे, बीस में छह रुपये तैंतालीस पैसे, इक्कीस में छह रुपये उनतालीस पैसे। तो कंपनी का अर्निंग पर शेयर या प्रॉफिट तो डिक्रीज ही होता जा रहा है। तो कंपनी तो निवेश के लिए मेरे को अच्छी नहीं लग रही, क्योंकि कंपनी के शेयर का प्राइस तब ही बढ़ता है जब कंपनी की सेल बढ़े, प्रॉफिट बढ़े, तभी वो शेयर का प्राइस अप जाएगा, नहीं तो वो वहीं पे खड़ा रहेगा। यदि उसके बावजूद भी अप जाता है तो इसका मतलब उस कंपनी की पी रेशियो बढ़ती रहेगी। तो देखिए अभी कंपनी के शेयर का प्राइस है अराउंड 750 और कंपनी का शेयर एक कमा रहा है अराउंड सेवन रुपीज। तो देखिए इसके अकॉर्डिंग जो पी रेशियो बनेगी वो बनेगी 100 प्लस। तो देखिए कंपनी की सेल तो कुछ खास बढ़ नहीं रही और प्रॉफिट भी नहीं बढ़ रहा, और कंपनी का शेयर इतना ज्यादा कॉस्टली है, मेरे को तो समझ में नहीं आता कि इतना ज्यादा कॉस्टली क्यों है, इतनी ज्यादा वैल्यूएशन मार्केट क्यों दे रही है इसको। चलिए वो तो मे बी अदर फैक्टर हो, हो सकते हैं। मैं तो मेनली बेसिक देखता हूँ कंपनी का कि कंपनी कितना ग्रोथ कर रही है और उसकी पी रेशो कितनी है। कंपनी ग्रोथ तो कर नहीं रही पर पी रेशो बहुत ही ज्यादा है। इस क्वार्टर के रिजल्ट जरूर अच्छे हैं कंपनी के, क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी एंड ईयर बेसिस पे भी, पर कंपनी का जो सेल का डाटा है वो तो मेरे को अच्छा नहीं लग रहा। कंपनी का शेयर ऊपर से कॉस्टली इतना है, तो मेरे को नहीं लगता कि इसमें निवेश करना चाहिए और होल्ड भी करना चाहिए। मैं तो होल्ड के भी खिलाफ हूँ इसके। पर फ्रेंड बाकी कुछ नहीं कह सकते शेयर मार्केट में, क्या पता शेयर का प्राइस एकदम से कल कितना चला जाए, कितना कम हो जाए, पर फंडामेंटली शेयर अच्छा नहीं लग रहा सेल के डाटा से और प्रॉफिट के डाटा से। तो फ्रेंड इसमें फ्रेश निवेश तो मेरे को नहीं लगता कि बनता है अभी कुछ, और होल्ड भी नहीं करना चाहिए। बाकी आपकी खुद की मर्जी है, एक बार खुद भी एनालाइज कीजिए, उसके बाद ही कुछ डिसाइड कीजिएगा। Okay, thanks.